करगन के पुन्यार जखें क्योर योगाइवं ध्यानकेंद्र http slash drhya.com जई श्री ओम नौहाश देव्या पंच पर्मिष्टी भग्वान की आचार्य श्री गुरुवर कुंद कुंद महराज की आचार्य श्री गुरुवर विध्या शागर महराज की महान आत्मों की एक विशेष्टा देखी हैं कि उनके जीवन में दुख भी आवे शंकट आवे परिशानियां आवे बिशारी बिठाएं कथा बन जाती कैसी बात एक पापी जीवन के व्यक्ति के जीवन में दुख आवे तो वो अपरादी बन जाता है तुछ व्यक्ति है तुछ विचार है श्वारती है वासनालू है दुनिया को जिसने दुख दिया है उसके जीवन में कभी दुखाता है तो वो अपरादी बनता है दुर्जन बनता है और जीवन इतना निंदनी हो जाता है कि उस मारपर्क तो क्या उसका नाम भी कोई नहीं लेना चाहता है लेकिन जो दुनिया के लिए जी रहा हो जिसने सो और परको कभी दुख नहीं देने का भाव किया हो जो सदा दूसरों को सुखी देखने की जिसकी आदत हो शदा धर्म की धुजा को उच्छी फैराने का भाव करता हो ऐसे व्यक्ति को यदि दुख आ जाए लोग दुनिया उसे दुख को कथा बना देती है कथा बना देती है यदि ऐसे अपरादी को व्यक्ति को जेल हो जाए तो वह जेल भक्तांबर पाथ बन जाता है किसी पापी व्यक्ति को जेल हो जाए तो गहरे अरे जेल में पड़ रहा है और किसी महान आत्मा को जेल हो जाए तो भक्तांबर का इस्थान बन जाता है यह महान था हम महान क्यों हो जाते हैं क्यों महान की पूजा करते हैं वो महान क्यों है क्योंकि वो पासर पारस पत्थर के शमान होते हैं वो उनकी जीवन में आई हुई विपदा भी कथा बन जाते हैं जेलियों की चर्चा करने में पाप का बंद होता है चोड कथा भी कथा कहलाती है, चार भी कथाएं होती है आहार कथा आहार काने के बाद अब दिन बड़ आहार की चर्चा कर रही है आज तो मज़ा आ गया, आज तो यह हो गया, यह हो गया, अरे भई अब काय को विफाल तो परिसान हो रहा है, और बुरा हो गया हार, आज तो दिमाग बिलकुल बेकार है, बोले का, यह कहला है थी, भी कथा, आज चार, शास्तरों में आया, कि आहार जैसा भी हुआ हो गया, आज उसकी कता मत करो, एक इस्तरी कता होती है, अब दिन लिए थम इस्तरीों की कताईं करते रह भी, वह तो त वहा ही किसमत में जैसी दिएsty लिकी ती, वह तो मिल गई है, आज उसकी बलाई करो चाहे, बढ़ाई करो, कुछ नहीं होने वाला गोपाल दाज जी बढ़ाया वो कहते हैं कि अब क्या बढ़ाई करना वो तो कुछ चीजे ऐसी होती है जिनको यथावस विकार कर लेना चाहिए क्योंकि वो बदली नहीं जाते जो कार ये बदला नहीं जाता उसकी चर्चा नहीं करना चाहिए क्योंकि बदली नहीं जा सकता कैसा भी हो माबाप कैसे भी हो वो बदली नहीं जाते उनके बुराई करने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि उस तो तुमारा जन्म हो चुका अब उनकी बुराई करने से कोई फायदा नहीं है भी कथा कहलाती है क्योंकि बल्दियत एक ऐसी है जिसको कभी भी बदला इसी प्रकार हमारी भारती शंसकती में आपका एक बार विभाय हो गया उसको बदला नहीं जाता हिस्तरियों को तो खास्टार से कह दिया गया जैसा मिले एक कहते ना पती परमेशा मैंने सोचा यह परमेशा कहाँ से हो गया तो लोग बोलते हो तो हम सोचते फिर मुझे पता चलाया के हिस्तरिया जाती है कैसी है कि उसको जो भी मिला जैसा भी मिला उसकी अदला बदली नहीं हो सकती इस तरीके विवाय को काट की हंडी के शमान कहा है जो कुछ नहीं बदला रहा है भारती संस्किती बता रहा हूँ आज कल की तो मामला बदला नहीं उसमें जैसा मिला कोड़ी मिलार तो स्विकार है पागल मिलार तो स्विकार है जो जैसा मिला उसकी बुराई करने से कोई फायता ने एकसेप्ट करो उसमें बदलाहट ने डेटा हो गया कुछ नहीं कर सकते जैसा है बैसा एकसेप्ट करो इसी परकार जो तुम्हारा जीवन में आया है राजा का भी चौती कता थी राज कता राजा की बुराई करने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि वो तो राजा मिल चुका हो चुका उसमें कोई बदलहर नहीं बलकि राजा की बुराई करने से कितनी बड़ी बात खह दे जैन आचारियों ने हम लोगों को बिर्ती को जो जैन मुनी कहीं नहीं डरता बृद्ध राज्याति क्रम राजा के ब्रोध में कुछ मत बोलो क्योंकि वो राजा है रामचन जी जब बनवाज जाने लगे तो शीता को शम्बोधन करते हैं कि मैं बनवाज जा रहा हूँ बस तुम्हें एक नियम लेना है कि तुम जब तक मैं यहां लोटके नहीं आओ तब तब तुम मेरी प्रिसंसा नहीं करोगी और राजगदी पर जो मेरा भाई बैठेगा उसकी बुराई नहीं करोगे राज माता की बुराई नहीं करोगे तो सीता कहती है यह मेरे से कैसे हो सकेगा जिस माधान है जिस बेटे ने हमारा सर्वनास कर दिया उसकी मैं भुराई नहीं करो और मैं आपकी प्रिसंसा नहीं करो यह संबह नहीं होगा मेरे से बुले इनियम तो लेना ही पड़ेगा लेना ही पड़ेगा तुम मेरी प्रिसंसा नहीं करना जनता तुमारे पास आएगी भरत से कभी गलती होगी तुमारे पास आएगी कि देखो राजा राम गद्धी पर बैठे होते तुम आज इदुक्रिव तो तुम प्रिसंसा मत कर देना राज गद्धी पर बैठने के बाद राजा किसी दूसरे की प्रिसंसा सुन नहीं सकता इस गद्धी का सबसे बड़ा दोस है इस गद्धी पर बैठते बैठने के बाद बेटा भी बाप की प्रिसंसा नहीं सुन सकता राजगदी का सबसे बड़ा भीक पॉइंट बता रहा हूँ जबी राजा के सामने राजगदी पर बेटा बेटा और किसी ने कह दिया इससे अच्छा तो तेरे बाप का राज जथा तेरे पिता जी राजा थे ना तब बहुत सांती थी पस खतम हो गया उसको बरदास्त नहीं होगा उस सुन नहीं सकता उसको आग लग जाएगी क्योंकि राजगदी पर बेटने के बाद राजा का कोई बाप नहीं होता क्योंकि वो सबसे बड़ा अपने आपको मान लेता है बापको भी अरिष्ट कर दे क्या करेगा कोई कानून नहीं है राजा अपने मम्मे पापा को अरिष्ट करे कोई कानून नहीं बचा सकता है क्योंकि राजगदी है हमारे सास्तरों में हैंसे भरे पड़े गुए जैसा राजगदी पर बैटा सेनक जैसा राजा आदे दे धिया बंदी बना लो सेन एक बंदी बना ले गो मैं तेरा बाप हूँ मेरी जल मैं बोले हम बाप माप कुछ नहीं होता है यहां तो राजा होता है राजा होता है बिरोड चर्शा नहीं सीता बस इसी बात को पकड़ ली वैसे तो समझ गो बस प desperate लिया जिस सकति के अस शत्त का पर्तिकार ने कर सकते ऐसे राज्य में मैं नहीं रहूँगी मैं नहीं रहूँगी मैं आएगी नहीं मेरे मन में प्रसंसा आएगी प्रजा प्रसंसा करेगी प्रजा को भी रामचंजी ने यही आशिरवाद अब देश दिया जब तक मैं यहां नहीं हूँ कोई भी प्रजा राजा के सामने मेरी प्रिसंसा नहीं करेगा प्रजा का अंतु संबोधन था रामायन के अनुशार जो सीता को संबोधन है तो सीता ने तो कह दिया कि मैं तो साथ चलूँगे लकिन प्रजा को जब दे दिया कि तुम लोगों को एक ही तुम मुझे चाहते हो यदि तुम मुझे चाहते हो तो प्रजा जनो एक ही नियम लेना जो अयुद्या की राजगदी पर बैठ है उसके सामने मेरी प्रिसंसा मत करना कितनी दुखाव हैं लेकिन ये मत बोरना कास आज राजा नाम होते तो ये नहीं होता ये सब्द नहीं बोला प्रजा भी कह दिया कि साम ये तो नहीं हो सकेगा मैं अभी साथ चलूँगा मैं नहीं रहूँगा आपकी प्रिसंसा कि ये बना मैं जी नहीं सकता और आप जैसा राजा कोई हो नहीं सकता और राजय गुल्ठ नि करेगा मैं आपकी प्रसंसा नहीं करेगा हो नहीं सकगा ओले नहीं तुम लोग नहीं जानते हो राज मीती यह प्रसंसा तुमारे लिए शंकट का कानव बन सकती है शंकट का कानव कैंब क्योंकि राजया से बड़ा कोई भी नहीं, महराज भी नहीं शादू भी नहीं कानून में सादू बड़ा नहीं है कानून बड़ा है कानून बड़ा है सादू बड़ा है, अपनी सद्दा बक्ती में यहां तक की यहां तक की कानून की द्रस्टी में भगवान भी बड़ा नहीं है, कानून बड़ा है, भगवान को भी कानून बड़ा है, देख लो रामचन जी को किसकी बात मानना पड़ी, कानून की, कानून की बात मानना पड़ी, बचन दिया है, और जो बचन है वो आप लिजी, कानून की बात में रामचन जी को बनवाज जाना पड़ा कानून की बात में किष्ण को जेल में जन में लेना पड़ा इतना बड़ा चक्रवज़ जेल में लेना कुछ नहीं है मानुआ कानून जिसके हाथ में है उस बड़ी शक्ती दुनिया में कुछ हो नहीं शक्त पर जाने के लिए ठीक है मैं चलूँगा तुम्हारे साथ अब रामचन जी घबरा गए अब जंगल में हमारी खुद की विवस्ता होना मुस्किल है और उसमें लक्षमा और पीछे लग गया चलो पुरुस लग जाए तो लग जाए एक जनाना सवारी होगी सो पुरुसों की यात्रा इतनी परिशानी काल यदि एक जनाना सवारी हो तो आपत है रामचन जी यह कहते है जनाना सवारी और बो जंगल में जो इतने कष्ट आये किसके कारणा है जनाना सवारी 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 जनाना स तो द्रोपती जनाना सवारी ने आप रहन करें कहां धात की खंड में जाकर अपनगा दिया शमुद्रपार करना पड़ा बचने की कोई गुंजाइस नहीं थी पांड़ू की मात एक जनाना सवारी करें ये तीन चीजें जर जोरू और जमी ये तीन चीजें ऐसी है जिस पर महाभारत क्या कितने बड़ बड़े युद्ध है कुछ भी नहीं है तो प्रजा तो प्रजा जाना लगिए अभी प्रजा को बनवास में कैसे विवस्ता करूंगा कहां खिलाओंगा कहां प्लाओंगा तब राम चंजी ने उनको धोका दे करके नदी किनारे समने का चलो सब चलते और रात में सब ठके तो थे ही सब घर राते लेके सो रहे थे राम चंजी रात में तीन ओठे और अंदेशी दिसामें चले गए जैसे हमारे आचाय से चले जाते है कोई मतलब नहीं पूचे पाजे नहीं इतने भटकते हमारे आचाय से त्रॉम लोग करते महराज जी तेको पहले पूच लेते भटकते तो भटकते तो भी उलेते भटक नहीं कि मजा है अचे बटक जाते हैं कई बार शन उन्नीश एक्यासी में पूच गुरी देव ऐसी चल पड़े किसी को नहीं बताया दो रास्ते थे एक में समाज थी एक में समाज नहीं थी अब किसी को पताना तो है नहीं अब सुयम को पता नहीं है और यह रस्ता ठीक दिए चल दिए अवस रास्ते में सन उन्नीश एक्यासी में संग बहुत छोटा था नो सादू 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 थे और साथ किलो मेंटर तक कोई समाज नहीं है सब कहता है मराजी आपको जाना कहा है बता दो यह रास्ता ठीक नहीं बहुत बता भी को तैयार नहीं है राजिक कहां जाना हाप बता वोड़ा यह तक या दिया अन्गल खंग भान गषए अब सभीरास्ता तो बतादे यह पता नहीं कहां जा रहा है जंगल की तरफ जा रहा है यो ऐसा है निलब से जंगल गंघर जंडल आदी वास्यों का जंगल अब मुस्मा छुलक थे, अब वहां जाकर के, दस बजगे तो, कोई जोपड़ी भी नहीं, एक आदी वासियों के, कफपड़ का एक बरान्डा था, वहीं जाके पर थे, अब आँगे पीछे कोई नाकपुर के पास थे, तो नाकपुर के एक जिजानी परिवार थे, बूर चो का मुस्किल से आपाया, वो भी मुस्किल से, साथ कुरू मिठर के, वो बहुत दूर था करना के, आते ही, अब सब भोजन पानी तो बन गया, प्रगान के, अब वो क्या बोला, मुराज जी में पाटा लाना तो भूली गया, अब जल्दी जल्दी में पाटा बूल गया, पर और महराज थे, कैसे बैठें, तो मेरे मुरोग पाज आए, महराज जी आज गड़ भर होगे, अपाटा नही ला पाए, और जंगल में पत्थर भी नहीं, पत्थर थे तो भी गोल गोल बटेंगिया, चोटी-चोटी होती ना, मन के ऐसे करो, जंगल में पत्थर मत्थर पत्थर में अग्या बटेंगिया हो अब इसकी समस्या कौन समाधान करे तो हम लोग आचाइशी अचे दूर बैठे दे सामने पेड़ के नहीं अचे हम लोग आचाइशी बटेंगे, बटाओ, पहले जंगलों में महराज चोटी लग जाते थे, महराज झाते थे, महराज थ तो पेर दो फाले सेख़गी पूछ नहीं सकते हो तो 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 भाज़ क्या करते हो, तो अचा ये एक तना कहना था और हम रोग है और हम श्माशाइबादी तरह टुलगाए भाग गए तो आचा ये लोग एकदम बात करते हैं भाग जा आपके सेख़गे का अपना काम तो तो आपके लेना मेना क्या है अब परदवाने दो लिगा है अज़ दिखा यह लोग तुरंत जर्सी मैंने मिट्टी रखी तो मिट्टी रखी कुछ भूले लगी नहीं हम लोग एक सेक नहीं है जर्सी उन गाए यह ज़िए एक उचासन हो गया और क्या भाहना गया देखो उचा ह कहा मने कुछ नहीं वे गोल गोल भुटेंगे है ना उन्हीं को जमाल को इस मिट्टी डाल दोसके उपर और क्या चौथे काल का हार हुआ खुले मैदान में बिलकुल खुले में चपड में तो जिगा थी नहीं खुले मैदान में वहीं साफ करके और मिट्टी की चौकी थी और एक ट्रक वाला आ गया संत्रे वहां जाना होते उसन ट्रक को बोलो बाबारी को संत्रे खिलाओ अब वह चौकी वाला कहता है भाईया अंदर मताओ नहीं तो अंत्रा हो जाएगा वह कहता है नहीं मैं सरदार हूँ इसलिए आप नहीं ले रहो लोग आप खोल लो पेटी बिलकुल रोट के किनारे किनारे थे अब एशिव बना बताए चल देते हैं रामचन जी क्या करें एक बार आहार करकी चल दिया अब बशारे स्रावक भूजन करें कि नहीं चोके में सी चल दिया चोके से सीधे ही निकल गया इए इस यहां भी हुआ था तुमारे ग्वालियर से आग रहा है थे जब राजिस्थान जाए थे सिविंटी नाइन में तब ग्वालियर से सीधा बिहार किया चोके से ही और सीधा मुरेना उस दिल 41 किलुमीटर साम तक चले जिपता भी हो ग्वालियर से मुरेना और लस्गर लस्गर से चले थे और रस्थे में नौ किलुमीटर के सामाई की और रस्थे में सब से कह दिया रस्थे में कोई लवशंगा गया तो उसकी जुम्मभारी मेरी नहीं होगी अट इस देर एक पर बंद कराथी सबकी यह कोई उतनी देर में एक जब अगया उस समय झाल गया उस समय भी हार से निकल गया आप कोई रस्था बताने वाला ने एक बाहर का विक्ति था उसको भी पता ने एक चोड़ा बोले इससे पूछ लोए रायेगी था एक बक्री चला रहा है वह यही वर खेड़ का रास्ता कहा जाता है तो हम आवाजी चले रहा सीधे और सीधा रास्ता बताने के बाद वो भौज उसे हसा तो मैंने के आचासी वो हस रहा है कहीं ऐसा गलत रास्ता तो नहीं बता दिया तो आचासी अपनने उसके क्या बिकारा जो गलत बताएगा है वो हमारे दिगमरत पे हस रहा होगा नंगरत इस पे हस रहा होगा और उसने ग कराके की ठंड है, यही महीना लग बग दिशंबर जन्वदी का, इतनी कराके का, चलते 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 इतना अधेरा हो गया जंगल में, खंगोर जंगल, जंगल पार हुआ, ऐसे देख के चल रहे हैं, कुछ अता पता रहे हैं, अब क्या कर रहे हैं, एक खेत था, कडवी, वो ज होती हैं, जुआर के डंठालोते बड़े बड़े, वो एक खेत आदिवासी का था, वहीं जाके सब लोग बैठके, अधर घंटे तो चलने की गर्मी रही, और फिर जो हम लोगी किटार बजी, तो किटार अवी भी कानों में जूमती है, रुकने का नाम नही ले खड़ा इतनी ठंट, इतनी ठंट, भेंकर ठंट, और वो कर्वी के जो थे तो ब्रमशारी लोग जो शाहत में थे, और कबरी को कर्वी को उपर डाल दिया, हम लोगों सब को, लेकिन वो ठंट थंदी थी, और उससे हाल कोई रात पर सोजा दी, और उधर पूरा संक गयव हो गया, मि मिलने का नाम नहीं, क्योंकि इधर कोई टेक्टर भी नहीं आ सकता है, और पूरा संका संग आया हो, कोई बताने वाला नहीं, वो बकरी वाला क्यों बताएगा, नहीं रूपठेगा, किसी को कोई पताने, पूरे रात भर गाड़ियां घूमती रहे हैं, रोड़ों पर, कही महराज हैं, लेकिन हम लोग तो मिलने का नाम ही नहीं, जहां हम लोग थे, वहां कोई पहुची नहीं शिकता, क्या पूरा नागपूर, पूरा, सब में दुनिया में ख़ब पर रहे हैं, सब गाड़ियों पर गाड़ियों, शेक्णों गाड़ियां रात भर गूरा संगाय बेक साथ, अब रात भर की तो कोई सोया नहीं, ओ धरन के कारों कर्वी में कांटे होते हैं, उसका पर्सा जो होता न, पूरे शरीम, शरीम में खून, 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 खून हो गया, सुबह उठे आचासी कहते हैं, आप काचू, तमन के आचासी, आचासी, आप ठोड़ा सब जाते हैं, दो स्राबक आजाते हैं, तो नहीं, ये मज़ा कवाएगा, अब उनको तो मज़ा देख रहा है, ओले, ये आनंद वाज रात भर का मला, यदी स्राबक होते हैं, तो ये कहां आएगा, ओले, चलो जिस तरह आप उनकी दिशा देखी थे, अपन मुक्तागरी से जाके एक गाहँ आएगा, वहाँ पुछा भईया, हीवार खेर का, अब आज हीवार खेर? हीवार खेर तो आप 20 किलो मेटर दू छोड़ाएगा, और कोई गाहँ नहीं वाँ, उससे का, भई, तो कम से हम भीवार खेर का रास्ता तो बता दे, बो रास्ता बताने का, जैसे ह जैसे हम रोट पर लगे, गाडियां तो घूम भी रही तो रंत गाडियां इकती होई, और सुबे से चलते सोने साथ साथ बजे निकले, चलते चलते बारा बजे हम लोग हीवर खेर पहुचे, कितने घंटे हो गये? साथ बजे पोने साथ पोने साथ निकल गयाते हैं, अब हमने कहा है, अच्छे गुरुजी के चकरवे बड़े, हम लोग बिलकुर नहीं थे, उसी पहले ही चत्रमाज था, दीक्षा होई होई थी, हम लोग मना, भई आप ऐसे ही निकलने हैं जिंदगी, आप से में सब हम अम के थे थे, सब एक ही क्लास कालेज में तो पड़े हुए थे, अब वहां जाके बारा बज गए, अब भूजन पानी अभी कुछ नहीं मिलना है, आज है, सामय का समय हो गया है, अब सामय करो, हम लोग जो नए नए लोग थे, सब को तो चकर आगया, उसके दो कानार, एक तो आट में नहीं आई, दूसरा गर्मी चड़ गए, तो बस जाते ही गिर जाते थे, चकर आने लगा रहा हुए, दो तीन मराजों का बज जिए अब आचाने का यसा करो तुम लेट के समय कर लो, सोना माद, और अबस आहार के बार एक सजन ता चे दिवारे का बाला, हम लोग है वरुमीटाव बजाए, जिए अद्शन नहींते है तो आचाने का है ऐसा करना आज इनको थोड़ा दूद में बूरा मिला कर के बेदेना, तो इनका चकर पानी में मत देना है, तंदा करेंगा, दूद में देदेना, आव अज अज आप मनानी करों कि अचानी ने कहा है, अब जिसको आजाए जी कहते हैं ब头 हमारा बाफ हो जादा दादा बन जा Dwma झे वहीझ इसमें कि अच्छानी की से क्या संस्मार याद अगया है अब मैं कहूं हूं भोकि हाँ हाँ हमेने डाला यह अब है अब हाला थे है कि यदी यदी मैं नीचे डाल देता हूं अब मैं नया मुला था तो नवाय जाना पड़े तो मैंने कि अंतराय करना पड़ेगा क्योंकि हाथ में दियो ही बस्तु नीचे नहीं डाल सकते ऐसा हमें मालूम था तो अब वो नीचे डाल नहीं सकते या तो अंत्राय करो या पीओ दो ही रास्ते मेरे पास थे या तो अंत्राय कर दू और या पीओ अब तुम बताओ एक कटोरे दूद में चुल लग जीए कटोरे गर सेंगा है न तो मैं कटोरा फर आप नमक डाल दिखाओ और कोई पीओ दिखाओ तो जाने और अंत्राय करो तो अभी एक इस्थिती खराब हो रही थी तो जैसे तैसे पिया लेकिन पशने का तो सवाल नहीं जैसे पिया पूरे नहीं पिवावत में उल्टी हो गया उल्टी होती बमान हो गया अंत्राय हो गया तो आचारसी से बुले क्या हो गया अच्छा ये तो बहुत सब आपकी किर्पा है हमें आगा तो सब आपकी किर्पा है तो बोले मेरी क्या किर्पा मैने तेरे लिए अच्छे के लिए कहा था अब तेरी किस्म नहीं खराबती के बूरा आज़ाजी बहुत मज़े दिये, देखो ये कहलाता है, मैंने नियम तुड़ाया इसका, और इसका भला, भला सोचा, लेकिन किसमा तुप्रीत होती है, तो भूरा किस्तान तो क्या दल गया, नमग देगा, और दोनों एक सी दिखते हैं, दोनों एक सी दिखते हैं, लेकिन आज़ाजी बिना पूछे चल देते हैं, बहुत बाहर ऐसा होता है, अभाना के अंदर बैठे थे हम लोग सब स्वयंभू पढ रहे थे, आज़ाजी उठे कमंदर लेके चल दिए, तो हम लोग ने समझा कि साह सौच जा रहे हमें जल दी, सौच जा रहे हमें जल दी, सौच सौच का हिस्थान निकल गए हमेंदा सौचका हिस्तान बदूट अभानह ओड़ा, तो कोई भी नहीं है हमें अलसे होता का हम ले ढाम नहींद पे नहीं हरे धैनल दस्वारा साल का बच्चा होगा न अब रहे हम आप वहरे हूग अज़ाजी अब अप वहां जा रहां पर ब माराज जी लुक नहीं रहे अभ भो कहता हु आप बच्चिए दो अकल देखो रफचे की यदी में लोड़के जाऊं तो आचार सी अ किली पड़ जाएंगे और नहीं लोट के जाओं तो पता है भावा जी कहां जा रहे है उसने साही दोखो उसकी अकल देखो और न जा माराज जी को अकिले तो नहीं छोड़ूगा अकिले तो नहीं छोड़ूगा वो पीछे लग गया साही के लगए से कह दिया तुम गाव में कहा देना, महराज जी पता नहीं कहा जा रहे हैं, वे रुक नहीं रहे हैं, गाव में हल्ला हुआ, हम लोग जल्दी, दुपट्टा मोट्टा समेटा, भागो, पाँच कुरूम मिटर आचाज निकल गए, तब हम लोग यहां से चले, तो यह इस्टि बन जाती है, जब अनियत बिहार हो जाता है, लेकिन उसका मज़ा एक अलग होता है, यह भी तराक्ता का चरम लक्षन है, कि संग से भी उनको मोह नहीं है, आओ तो आजाओ, नहीं आओ तो तुम जाना तुम जाना तुमारा काम जाना, हमारे संग में आचासी कभी किसी को भोजन नहीं हो, कोई वस्तानी करते, शुरू-शुरू में पांच ब्रमचारी थे, पहले ही चत्रमास हुआ है, मुक्ता गिरिम, हमारी दीक्षा के बाद, नहीं है। आज अजाओ, हम पर दो? हम रस्ते में महराज लोगों को तुम पढ़गान कर लेत उ, बहुँ नहीं हो, अब नहीं है। उह जो झाले हो, तो नहीं है। कोई लगन नहीं आया अब बाराव बजे जब आचार्षी लगुशंका को निकले तो ब्रमचारी मंदर की धरवाजे बठे तो ले क्यों ब्रमचारी यह क्यों बठे ओले अभी कोई अहार को बुलाने नहीं आया कि देखना हम लोग हम भी साथ में थे तो ब्रमचारी नहीं हम चुल लगते तो आचार्षी नहीं का हम लोगों से के इन ब्रमचारियों को बिजवादो कहीं नहीं स्रावा कड़े उंसे नहीं का ब्रमचारियों को ले जाओ क्या कहते हैं ब्रमचारी जी बारा बजे आधी टा मैंने कि यह तो भूको मारे का तब को मनद इतना सा भी नहीं कि किसी से कहा तो प्रमचारियों को बले कहते है अब बारा तो बजेगे अब डेर बजाएगा उपवासी लो पुन लग जाएगा और कहके हचा से लव संगा चलेगा याने उनकी निरीवित्ती की जो चर्जिया हमने देखी शुरू से और बो निरीवित्ती ही सबसे बड़ी शादक ती साथ और बो अपन जो रामचंजी की बार समना रहे देना अब इसमें सब जोड़ दूँगा अजंता नहीं करना सब मटेरिकल प्याल गया है वेल्डिंग करेंगे अपना उधर रामचंजी ने सब को रात में छोड़ते विए ये धूका नहीं था बोलो रामचंजी ने सब को सोते विए छोड़कर रात में चुपचाब भाग जाना धूका था नहीं ये विवस्ता थी बोलो यदि सब को छोड़के नहीं जाते तो क्या यो इस्थितिमती कौन विवस्ता करता क्या करता अब उनका वो शंकट भी राज कता की बात कर रहा हूँ इसलिए रामचेंजी ने वहां कहा राजा की कथा नहीं करना और मेरी पिशंचा नहीं करना और राजा की निंदा नहीं करना कितना भी राजा निक्रिष्ट हो क्योंकि राजा अपनी निंदा सुनना पसंद नहीं करता है कितनी सज्जन हो आपका तो भाईया भरत है वो नहीं नहीं सुन पाएगा आप तो बड़े भाई है बड़े भाई की पिसंचा भरत नहीं सुन भरत छोटा था की बड़ा तो रामचेंजी की पिसंचा क्यों नहीं सुन पाएगा साब बोले भरत तो रामचेंजी की प्रिसंसा सुननेगा लेकिन राजा भरत नहीं सुन पाएगा एक गद्धी का सबसे बड़ा दोस है भरत तो सुननेगा भहिया की प्रिसंसा कि हमारे रामचेंजी ऐसे हैं लेकिन राजा भरत क्योंकि राजगद्धी का ऐसा है राजगर्दी के बाद बैठने के बाद उस व्यक्ति को कोई बड़ा नहीं दिखता क्योंकि इसके हाथ में कानून होता है किसी को भी बंदी बना ले किसी को भी कुछ कर ले इसलिए जैन आचारों ने कहा राज कथा नहीं राजा के दोसों पर विचार नहीं ब्रुद्ध नहीं चलना और इस ती इस नहीं बन जाए छुप चाप रह जाओ मौन रह जाओ क्योंकि राजा और जंता जब भी अपराद करेगी अपराद बढ़ेंगे ये चोटे लोगों का राजनिती का पॉइंट है ये संसार निती का पॉइंट है एक बेटे को भी तम तीन-चार नि बुराही करके देख लेना देख लेना वो दो-तीन दिन दिन व्त रह्त अव्याffee तो का धाकी कुछ जादर ही हो रही है नहीं हो तो तुम करके देखले ना देखले ना एक अधम पापा देखो आप पापा है इसलिए मर्यादा रख रहा हूं आप थोड़ी अति हो गई और थोड़ा बड़े होने के बाद दीगा वो खुदी के देगा पापा मैं आपकी बराबरी का हो गया है अब भी आप में पत्नी की बुराई करके देक्याना क करना तो सही है और नहीं हो तो उसके प्रि आप कर के देख लेना तुमने प्रिय प्रिए खूरा है देखो तुम तुमारी यहां कलाई खोल अद।ुम इतने भुदधू हो पुरुष हो पुरुषत, सब जिगाँ इसी जिगाँ उस अपने माबाप की बुराई, अपने भाई की बुराई महला से सुन दे गए, सुनते ही है, माबाप की बुराई करे तेरी मा की बुराई दे तेरी पत्नी करे ना, तो आप चुपचाप रहते हैं, हाँ हाँ है, अब तोड़ी हमारी मम्मी है, बूरी हो गई है, ऐसा केके ठ तुम इसकी मुम्मी की बुराई करके देख लो इसके भाईया की बुराई करके देख लो वो तुम्हारे भाई की स्ववार बुराई करती है लेकिन उसके भाई की बुराई करके देखो तुम करके देखना ही करते है हाँ पर उस दिन का उप्वास मेरे से ले ला दा पीयर की बुराई सुन ही नहीं सकते है इसलिए कभी भी कैसी भी पत्नियों बुराई नहीं करना पीयर की बुराई नहीं करना जो संबंद टूट नहीं सकते उनके दोशों को यालोचना नहीं करना क्योंकि तुम्में एजेस्ट करना पड़ेगा मोटिवेशन लो जो सम्बंध कभी तूट नहीं सकते उनको तुमें निवाना ही है जैसे बने क्योंकि तूट ही नहीं सकता यदि उसको तुमने तोड़ने का परियास किया तो तोड़ने के बाद जो कश्ट आएंगे वो जोडने से भी जाना खतरनाग हो हो है जो संबन्थ मारे जोड़े है न उसमें जो तुम्हें संकाट आ रहा है तोडने के बाद उससे डबल आएंगे चाहे वो राजा हो चाहे परिवार हो कोई भी हो इन से संबन्द एज़ेस्ट करो क्योंकि इसका कोई आल्टरनेट नहीं होता है इसलिए छोटे आदमी के संबन में जब भी कोई घटना घटती है सब लोग निंदा करते है सब खुशी मनाते और महान आदमी की विसेस्ता बता रहा हूं महान आत्मा के जीवन में जो कुछ भी संकट आता है वो कथा बन जाती है उसकी चर्चा करने में पुन है एक पापी को सचा हो गए उसकी चर्चा करने में पाप है जिसके लिए मैंने कथा सुनाई और एक धर्मात्मा को जेल हो गया उसकी चर्चा करने में पुन है किसी पापी को देश निकाला दिया जाए उसकी चर्चा करने का मना किया गया क्या चर्चा करना जा और राम चेंजी को देश निकाला दिया गया तो राम इंड लिखी गई कथा बन गई बिता कथा बन गई यहने महानात्मा वो है उसकी जिन्दगी में जो कुछ भी आएगा शव धर्म में हो जाएगा शव धर्म में हो जाएगा पारसनाद के संकाट आया लोग पुरान बन गया रामचंजी पर आगया रामयन बन गया मांतुंग आचारी मराद पर आगया भक्तामबर बन गया और उनकी दुख मैं कथा सुख मैं कथा नहीं कह रहा हूं मैं सुख मैं कथा नहीं कहलाती सुख मैं तो गुणानुबाद कहलाता है महान आत्माओं के जीवन के सुख के जीवन याद नहीं करना मैंने कल परसन पिक्चर का उधरन दिया था पिक्चर कब तक चलेगी जब तक हीरो दुख में है तभी तक पिक्चर है जैसे ही एरो के दुख खतम हुए दा एंड पिक्चर खतम कर देते हैं अब मैं सोचता हूं कि अभी तो उसके तोरे दिर चार दिन अच्छे आये पूरे सारे तीन घंडे तीन घंडे हो ते धाई गंडे तीन घंडे तीन घंडे तो विचारा संकटी संकट में पड़ा रहा है अब जैसे खलनायक मरा है तो अब वो सांती से जिएगा भो तो कथा बताओ नहीं कथा हूं तो पिक्चर कहां तक है जब तक हीरो संकट में है पूरी पिक्चरों के हाल है यह है रामचन जी की पूरी कथा आपने देखी बैष्णों दर्सन में पूरे संकट की कथाएं हैं और जैसे अच्छे का दिन आया है तो दिसी दास कहते हैं अब क्या लिखना यानि महान आत्माओं के लोग अच्छी बात Τše लिखनी नहीं चाहेते है कि तुम्हें पर संद में सुख्य दिन तुम्हें पशन नहीं है छुकी सादू तुम्हें पसंद नहीं है कि शुकी भगवान तुम्हएं पसंदा है 24 तितंकर सब सुखी रहे उनको तुम पसंद नहीं करते कौन पसंद है क्यों के क्यों क्या बारत है हमें बता दो पारस नाथ में हमारे पुस्दंत महराज में का अंतर बता है पुस्दंत भग्मान है क्या पुस्दंत भग्मान को यदि कमें रेट में भी देवे न और पारस आपने वाले करते हैं वह कोई लकी नम्मर होता ना, आप मुझे तो कमपनी बाले कुछ जाना कॉछ निया उसको लखी नम्मर रोगा देते हैं लकी नम्मर चाहिए दो महीन बाद मिलेंगे दो लाग जाना लगेंगे तो अपन भी असी करते हैं पुस्तदन भगवान, स्रियान सनाथ भगवान, विमलनाथ भगवान, अजित संभव आदी भगवान, इनमें का कमी है यह भटा देगा, वह पारसनाथ में क्या है, अनन्त शुक्व भोग रहे हैं, सब के समोशन एक समान थे, इतना भेदवार, तुम लोग क्यों करते हो, कु तो कुछ नहीं मिला, बस एक ही मिला, उनके जीवन में संकट नहीं आए, इनके जीवन में, और तुम्हें वो भगवान चाहिए, जिस पर संकट जम के आए हो, अब हम लोगों को, यदि तुमारी पसंद बनाना है, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, अरे पिक्चर हिट करने के लिए निर्देश अग, हीरो की दुढ़ेगा हो, क्योंकि जब ही चलेगी पिक्चर, और यहां भी यही देख लिया, मैंने तुमारे मंदरों में देखे चित्र बनते हैं, एक भी सुखी सादू के चित्र नहीं बनते हैं, किन के बनाओगे, जिनको घानी में पेला कि अउन साद सोमनियों को जिनको आग में दाला गया, उनको जिनको शेर नी खा रही है, अरे महराज भी तु यह दो को, इक धूर भी ने फैंकी किसी ने, उनकी भोटो एक मंदर में नहीं मिलती, मिलेगी वो, महराज बैटे हैं, और शेर नी खा रही है, शेर झपटष रह आचा तरी हैं जिंकर जीवन में संगर निया हो हूँ है कि बहुत सदैक आटी हुए है अगन मैना सुद्रिया है उसुकर बनाओ विए सुदरसन का बनाओक अर भी उए है नहीं कोई पसंद है ना। इसका रीजन मेन बहुत दिनों की बरसो लगे मुझे मुझे समिज में नहीं कि अच्छे माराज कोई हुए जित मंद्रों में देखो उनी माराज retar कोई सियाली के खा रहें कोई तीर मार रहें कोई लाई में पिल रहा है हरे मैंने कि यह क्या पाद है को अच्छे महराज हुए ही नहीं वानों को सब दिखा तो सब अच्छे जादा हुए है लेकिन तुम्हें पशंद नहीं है क्यों अब मैंने इसकी खोज निकाल ली जितना संकट वाला विक्ती होगा उसके दर्सन करने से आत्म स्वक्तियां जाकती है बिलपावर जाकता है और जिसका जितना जीवन सुखी होगा स्वक्तियां सुप्त पड़ती है लोब जाकता है शक्तियां कम होगी पारसनाद को देखते ही मरने वाला भी जिंदा रखने का भाव करेगा कितने भी हम बिचलित हो गए हूं मैंने प्रेक्टिकल किया बहुत सारे महराजों का मैंने चिंतन किया जब मेरे उपर कोई मच्छन मगरा काड़ते हैं तो हम भरत शक्रवर्थी का ध्यान करते हैं तो मन कहता है उनको मच्छना ने काटा ही नहीं इतने जल्दी बहाना बनाता है उनको तो कुछ हुए ही नहीं सुखी आदम इसलिए बहुत नहीं गड़ा है और जैसे सुकोशल महराज का ध्यान करता हूं मन से देख ले मुनी दैसा ऐसी होती है मन कहता आप क्या बहाना बनाओ देख ले शेर नहीं खा रही न ओड़े खा रही है फिर भी डिग रहे के नहीं डिग रहे है ओड़े नहीं डिग रहे है तो तू तो मच्छन में डिग रहा है ओड़े नहीं डिगूँगा सामायक हो जाती है आठ राम और हुए नौ राम होते हैं हमारे हाँ लेकिन दस साथ पुत्र राम की दुनिया जिन्दा क्यों रखे हुए इनर्जी है जब कोई जीमजी में संकाट आते हैं रामचन जी कता सुनाता हूँ लोगों के आँसे सूख जाते मैंने कि देख लो तद्भव, मुक्षगामी, राम की ये दसा है तो तू किस खेद की मुली है हाँ मराज छोटे आडमियों को बड़े लोगों के संकाट गिना दे तो छोटा चुप हो जाता है क्योंकि वो जानते के संकाट बड़ों को नहीं छोट रहे तो मुझे क्या छोट क्या पापा के पैर पे से स्कूर निकल गया है अँ खयो जा। और बबाब क्या होगाख़ बेटा बेटा मेरे पेर बेसे स्कुटर निकल गया। त़ जो कुरा करा है। वह जो को नहीं चैके पेर निकल गया। तो भाज भदे बेटा इस्कुटर निकल गया। जो डि़ो सुट्वर जान अब afternoon, I got बाब होके रो रहे हो जीवेन का एक बहुत बड़े रहस में उसके जवाब में कितना बड़ा जवाब छुपा हुआ है कि बच्चे को बता से समय यह नहीं बोलना कि स्कूटर उपर से निकल गया है यह बोलना इसकूटर भिड़ गया है नहीं तो तुमारी मजाक उड़ा देगा महान आत्माओं का लक्षन इसलिए बे महान नहीं है कि उनके पार गुण है इसलिए महान नहीं है कि वो भगवान है इसलिए महान नहीं है कि हम शादू है इसलिए महान है कि उनकी जिंदगी में आया हुआ हर संकट कथा बन जाता है उनकी जिन्दगी में आई हुई हर दुर्गटना पुरान बन जाती है उनकी जिन्दगी की आई हुई दुखों के दिन को याद करने से भक्त को हुई पुन्न का बंध हो जाता है भक्ताम बन का विश्लोक पड़ो न आस्ताम तो मस्त वन मस्त हमत दोशं तो संग कथा पी जगेताम दृतान हैंती ए भगवन हमें आपके गुणों से क्या मतलब है मुझे तो आपकी कथा कहने मात से हमारे पाप कर जाते गुणों का तो बहुत दूर रहा मैं तो वहां तक पहुँची नहीं पाऊंगा महान आत्माओं के गुण अपने ग्यान का विशय नहीं है महान हुआ हो नहीं है अपना ग्यान अपनी आखें इतनी नहीं है कि हम बड़े आदमियों के गुणों को जान जाए कहां वाकाद बताओ भगवान के अंदर अपन को सोच तुष्टे कहां दिखता है भगवान को केवल ग्यान हुआ है कहां दिख रहा है बताओ हमारे अंदर रतनत रहे तुम्हें कहां दिख रहा है महान आत्माओं के गुण देखे ही नहीं जाते महानात्माओं के दिखते हैं तो उनके जीवन में आये हुए शंकट परिस्थानिया वो हमें दिखते हैं और उन संकटों में भी ये दिखते नहीं है बस यही महानात्मा की पहचान है और उनके जीवन में आया हुआ संकट कथा बन जाए कथा बन जाए लोग कथा बना दें उसको उनके संपर्ख में आते बस हमें यही अपनी जिंदगी में महानता क्या प्राप्त करना है हमारी जिंदगी में कोई भी करमदय में आये वो धर्म बना दूँगा यही धर्मात्मा की में धर्म नहीं धर्म तो अपने ग्यान का विशा है कहां दे करें बस आप लोग तो और हम थोड़ा बहुत हम लोग तो पढ़ लेते हैं आप लोग धर्म को बिल्कुल भी नहीं जानते कुछ भी नहीं जानते आप दर्म बस आप एक बात जान जाओ कि तुम्हें उन्हें भगवानों के जीवन को सोचना है कि इनके जीवन में कर्म का उदय आया लेकिन उन्होंने कर्म को किसम बदल दिया धर्म परिवत्तन करो कितना कर्म को कोटी अठा रहे घोड़े चोड़े 24 अशी लगे हांती इत्यादिक जग संपती छोड़ी जीरन तिनसंप क्या बात है महनवाओ इस चवदारत ने किसने दिये थे कर्म ने अक्षा ने दिया उन्हें का लो मैं इसको धर्म बदलता हूँ छोड़ दे धर्म बदल दिया उन्होंने सारे कर्म को कितना पुन्न था उनका कितना था ये राजा महराजा जितने होते हैं ये और कुछ नहीं करते महनवाओ इनकी प्रिसंसा क्यों होती है ये गरीब आदमी दीक्षा ले बैए उतनी प्रिसंसा नहीं होगी साथ तो मैं कोई गरीबों के मुनी दिक्षाली मिला ही नहीं मुझे ली तो होगी बर्णन किन के मिले क्यों अरे गरीब ने भी कोई लिया होगा ऐसी बात नहीं लिये होगा लेकर अमीर की चर्चा करेंगे साथ क्यों गरीब तो पाप को करीब तो अशुप कर्म को धर्म बदल रहा है अमीर पुन कर्म को धर्म बदल रहा है गरीब तो गरीबी की मार से मंदर आ रहा है और अमीर व्यक्ती पुन की मार से मंदर आ रहा है गरीब घबडा के आ रहा है मंदर महराज बचाओ बहुत कर्म के उदय है बहुत बुरा होदा है बाजी बहुत ऐसा करूं पीछे पड़ा जिस माटी सौने को छूँ वो माटी इसलिए वो दोड़ा आया भाग के आ रहा है चलो मंदर चलते हैं महराज के पास चलते हैं क्योंकि वो ये होता है की नहीं बोलो दुख में बेकती बेटा मा की तरफ दोड रहा है क्योंकि उसको बाहर मा बचाओ बचाओ ऐसे ही तुम लोग भी जब तुम्हारे बुरे दिन आते हैं दुख में कहां दोड़ते हो मंदर जी में सिकर जी जा रहा हूं महावी जा रहा हूं क्यों बहुत दुख है किसी ने कह दिया है कि महावी जी के दर्शन कूब द कुछ वेल्ग कि स्हिकते हैं वेली दोरते देखें। लेकिन कोई पुन्न की मार से दोड के आजाये है। पुन्न का रहा है. और पुन्न मार रहा है, यह नहीं आने देखा मुझे मंदर, क्योंकि मेरा विआपर बहुत अच्छे चल रहा है, घ्रते हि दसमौन आ रहा है, घ्र प्रूरी की इंकम नहीं थी बिकारी था आप उसने कहा क्या करूं चलो मंदर जी में चलता हूं अब एक विक्ति कोण आ रहा है किसको जिसको टाइमिनी कडरो उडते कडरो रूपय का बना जा रहा है लाकों का बना जाए सामने इंकम है लाकों की उस समय तुम्हारे मन में घबडात हो जाए गरीवी की मार से भी ज़्यादा दुख बता रहा हूँ आज ये मंदर छुडाएगा आज ये अभी शेक नहीं करने देगा क्योंकि जबर्जर्ष्ट लोब आया है सीधा कितने कडोर बना दू दरस्वीश करोर का प्रॉफेट है और मंदर जाएंगे तो ये छूटेगा मंदर गए वो छूटेगा और नहीं गए तो मिलेगा उस समय तुमारे मन में घबडात आजाए ये छुडाएगा मंदर में आज छुडाएगा लोग नहीं छोड़ूगा नहीं छोड़ूगा तो लाग कडोर दे दे नहीं छोड़ूगा मैं अभी से को जाओंगा लोग कर्म को ठका दिया धर्म बदर तीथ अंकरों को भी कर्म ने फसाया क्या चाहिए तुमें क्या चाहिए बोलो जरसे करम वने वे बताया था ना कि करम अपने उपर केमरी लगाये रहाСпार जब तुम मंदीर में आते हो इसकी एक्षा पूँचो कεια हो ओimore अजरा है अजरा है मंदीर तो करम लगाये केमरी यह मंदीर क्यों आया है इसकी एक्षा पूँचो पर इक्षा क्या चाहता है? इसका ब्यापार धन्दा नहीं चलता हो तो चलवा दो और उसको तुमारी भीक पॉइंच पता चला नहीं और उसने बंगाल पर कभजा किया है बास इसकी इक्षा पूरी करो, कर्म कहता है यह जिसके लिए मंदिर आया है वो इक्षा पूरी कर दो, कले मंदर आए गई नहीं क्योंकि इक्षा पूरी हो गई वो तो इसलिए आ रहा है कि उसकी इक्षा है पूरी तो कर्म तुम्हें दुखी करके धर्म बंदर चुड़ाएगा बहुत बड़ी मोनोपोली है महान हुआ कर्म की या तो दुखी करके धर्म चुड़ाएगा या फिर सुखी करके चुड़ाएगा लो तुम्हें क्या चाहिए है आप काई के लिए बंदर जा रहे हो बात तो सही आप काई के लिए बंदर जा रहे हो आप काई के लिए बंदर जा रहे हो नहीं कितना भी पुन आजा, मैं इसके लोग में आने वाला नहीं हूँ, रतनों की बृष्टी करा दी थी थंकर को, और क्या चाहिए तुम्हें, यह लो कितने रतन चाहिए, यह लो तुम्हें जिंदगी भर कफी मरोगे नहीं, बर्दान दे दिया, आप काई को दीख्षा ल कमी है घर में, मुझे बतलाना, कमी बतलाओ, क्या कमी है मेरे घर में बता तुम पर दे एक बता चला जा दिख्षा लेना तो ले ले, बस यह बता दे, क्या कमी है बता दे, अब बोलो महावीर क्या कमी बता दे, अपने मावा आप में घर में, तुम तो फिर भी बता दोगे तुम्हें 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 तुम्ह दुख दे करके न रोकने का तरीका नहीं फैल, फैल हो गया, तो इस कर्म ने सुख दे करके रोकना चाहे रहा है, बोल अब क्या कमी है तेरे पागर में, अब किस लिए तु दिख्षा ले रहा है, महावीर ने क्या मा को संभूधन दिया, मा तु नहीं समझ पा रही है, ये कर और वो दुख जब मुझे काबू में नहीं कर पाए, तो इसने कहा पुन्न का फासाफ है को, पुन्न का फासाफ है को, पुन्न के फासे में अच्छे चलों फस जाते हैं, और मुझे ऐसे घर में पेदा किया, जहां किंचित मात्र भी, मन से भी दुख नहीं बचन से भी नहीं कायाद से नहीं महावी के घर में कौन से दुख थे तब ती थंकर इस बात को समझ जाते हैं इस कर्म की मुझे धर्म से दूर करने की पॉलिसी है यदी मैं इसी कर्म के चक्कर में मर गया राउन यदी में इस बार के हाँ बात तो सही है कहां क्या जाना काई को मंदर जाना काई को पूजा करना काई को दिख्षा लेना अपने कर्म का होदा है मंदर वो जाएं जिनके दुखी हो पूजाएं वो करें जिनके दुखी हो महराइक वो बनें जिनको कौन सहीयम धारन करें हाँ इनके कमाते नहीं बनें कौन ब्रमचरी बिल देवे इसकी कुंडली मिलाते मिलाते 40 साल हो गए तो अब ठीक है अब दुमने भी या चलो नहीं माल भाव नहीं उसको ठुकराना है जो सब तरब से तमारे शामने बैठे है महाविर स्वामी के लिए कर्णयाय बर बाला लेके खड़ी है पारसनाज के लिए नहीं ये पुन्न का जाल है बोलो इस कर्णया में कमी क्या है महाविर कहते हैं कमी तो कुछ नहीं है पर ये मुझे फसाने का जाल है ये पुन्न उदय में आ रहा है मैं किसी प्रकार रुख जाओं और इसी कर्म में संसार की सबसे बड़ी पॉल्सी है इनका मूल नायक है कर्म और ये के एक ही जिंती बनाता है किसी भी प्रकार से जीव धर्मात्मा ना बन जाया है इसलिए कर्मों ने एक भी प्रक्रिती नहीं रखी जो तुम्हे धर्मात्मा बनाता हो कोछ भी नहीं मादो कोई दुनिया में ऐसी चीज नहीं जो धर्मात्मा बनाती हो है ही नहीं और ये उसने दो रूप ले करके किसी को पाप के उदाए ऐसा ला देगी कि वो मंदरी नहीं यहाँ पाएगा अंदा कर देगा अंदा कर देगा और किसी को इतने राग रंग दिखा देगा कि उस राग रंग में इतना हो जाएगा पतंगे जैसा पतंगा होता ना पतंगा जब विजली पे घूमता है न तो इसको दुनिया कुछ नहीं दिखती क्या दिखता है? इतना अकर्षन दे दिया, इतना अकर्षन वो सब भूर जाएगा पतंगा में जा जाके उसे मर जाएगा कर्म ने भी कहा है इसको इतना रूप रासी दो कि इसको देखने के अलाबा इसको भगवान के दर्शन करने का भाव ही ना आपा है करने नहीं दे कि तुम तुम्हें माला फिरने का समय नहीं दे माली इतना रख देगा नोट पर गिन माला फिरलू साब नोट की गिट्टी कह रही है अब देखना लोब देखना एक गरीब को इतना दुख दे दिया कि बचारा माला फेरी नहीं परकता उंगलिये ही पैरा रिस्स हो गया और एक अमीर को कर्म ने संसार ने कैसे रोका बोले माला फेरना है उसी समुझ नोट की गिट्टी पढ़गेगी आप ठगड़ा बिटाया दो में से एक करना है या तो नोट गिलो या माला फेर नोट नहीं गिलो तो नोट जाएगा अब आज हो ही जाये जो कोछ थेसा है आप बतादो नोट की गिट्टी नहीं किनी तो वो नोट की गिट्टी चली जाएगी और माला जी नोट की गित्टी गिरी तो माला चली जाएगी दोनों में से एक कहानी आती है एक व्याफारी था वो सामाईख करता था सामाई किरानी की दुकान थी अब उस ने सुचा कोई गिराग नहीं चलो माला फैर ले थे माला फैर बैड गया उसे समय कुट्ता गुड की भेली ले गया अब वो कहता भेली जाए भेली पकड़ू तो माला जाए और माला पकड़ू तो इसी में करते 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 क्या करूँ भेली को पकड़ू तो माला जाए माला भी पूरी हुई नहीं और माला फेरू तो इसलिए हमारे हाँ कहा गया ऐसे स्थान पर माला फेरो जहां गुड की भेली ना हो जहां पर नहीं तुमने तो सोचा दोने काम हो जाएंगे दुकान खुली भी रहेगी और अन्त में दोनों में हुआ फोई में मरते मरते बात करते करते इतना हुआ, क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, उसी समय हाट अटेक हुगा, मर गया, गुड में जाकर की कीड़ा बना, जब गुड में जाकर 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 कीड़ा बना, क्य जाम सामाइकर ने बैठ गया और उसने संकल्प क्या कर लिया दीपक में घी था बोले जब तक दीपक जले पहले घड़ियां होती नहीं थी जब तक दीपक जलेगा तब तक में जलता है थोड़ा ज्यादा दीपक जल गया उनकी पत्नी को आया आज इनका बड़ा मन लग रहा तो जैसे ही दीपक में घी कम हो वो क्या करें डाल देवे अब गी अंडेर में नहीं बैठ पाए और जितने बार और इनको अप्यास के मारे इनकी प्रान निकल रहा है लेकर संकल्प क्या दा जब तक दीपक अब उड़ा अब मना करो तो सामाइक छूटेगी और नहीं करो तो प्यास लग रहे इस यह पोवे में अब क्या करें क्या हो मेरे साथ भी एक बार हुआ है जब गिरनार यात्रा पर जा रहा है था मैं समुद्र में बैठ गया किसी ने कह दिया गोगा कि भोगा गोगा वहां किया है दिन में समुद्र दो किलूमेटर दूर चला जाता है और उस समुद्र में हम सौच बगरा गए यहां बच्चे किरकेट खेल रहे हैं मुद्र में समुद्र आप चार बजी तो देखना यहां पर अथाय पानी होगा है और जो मैं समय करने बेठ गया जब तक समुद्र का पानी मुझे आके नहीं चुएगा मैं नहीं उठूंगा और संकल्प है बैट गया कि आव मैं अब मोड़ीय बैठ गया अब थोड़ी देर होते ही देखो कैसी परिक्ष्खा हुई थोड़ी देर बैटे ही सामने आग तो बंदर खुडी दौती शामने देखा इतना बड़ा मूगा बड़ा इतना बड़ा मूगा जैसे तो महार films paper अब पीछे मुड़के इसारा करूं तो मैने नियम ले लिया के मैं पीछे देखूंगा नहीं और दो मुनट पहले दिख जाता है अब मन ललच रहा है क्या करूं बच्चों से कह दूए भूंगा उठा ले या फिर नियम तोड़ू खूब लालच दिया उसमें एक दुवादा सब बच्चे पीछे बैठे थे किनारे पर मन ने कहा नहीं आज कर्म जीतता है कि धर्म जीतता है मेरे सामने देखते देखते हुआ है मुगा समुदर का पानी आ गया बह गया और मैं जीत गया थोड़े ही सारा करना था पो ठालो तो ये चीज़ें अपनी जिन्दगी में आ जाते हैं कि धेली जाए या क्या जाए अब आप बताओ क्या होगा माला गिनना है और नोट की गित्ती गिनना है और टाइम दोनों का एक ही है माला गिनना है या नोट की गित्ती गिनना है और एक आद नहीं है थोड़ा एक आद करो रुपिया से उपर ही है अब माला फिरना है ठीक टाइम फिक्स है आपका ये माला फिरूँगा उधर करोनों का बना जा गया मानुभाव परिक्षा करना कर्म के सामने हारना नहीं है ये संसार की मोनोपोली है कि मैं दुख से नहीं हरा पाएगा सुख से हराएगा इंद्रियों के बैभो से हराएगा तुम्हें गरीवी से नहीं हराएगा अमीरी से हराएगा तुम्हें रोक से नहीं हरा पाएगा निरोक से हराएगा तुम्हें सक्ति हीन से नहीं हरा पाएगा सक्ति मान बना देगा इतना सक्ति मान बना देगा कि तुम गुंडे बन जाओगे किसन बना दिया गुंडा यदि कमचोड होते तो गुंडा बना दे इतना तागत बना दा कौन क्या कर लेगा मैं यू मसल दूँगा लो कर्म कहता दा इसलिए तुमाने तुझे तागत दी थी हराओ कर्म को तागत आई है तो मैं किसी को मारूँगा नहीं मैं एक-एक जीव को बचा के चलूँगा निरख निरख कर पग ये धर धार करोना अंग निरख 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 पग ये धर पाने करोना अंग सकती है मारने की लेकिन ऐसे देखके चल रहे हैं एक चीटी भी ना मर जाए लोग कर्म को किसम बदल दिया धर्म बदल दिया धर्म बदल दिया कर्म नहीं जीट जाए उस समय कर्म नहीं जीट जाए उस समय कर्म नहीं जीट जाए उस समय कर्म नहीं आके कहा देखा, एक मुंगा में महराज की सामाहिक बिखाड़ जी, एक नोट की गिट्टी में देखा, और फिर वो कल जुमाने कहा था ना, फिर वो संसार आके बाबाजी कहा, बाबाजी काई का नियम दिया था अपने, माला का ना, वो रखे इंदी माला, ओ तुरंट वीडियो यहा भगवान के बार भगवन, आपका माला वो पड़िये, देख लो आपका भक्त क्या किन रहा है, नोट गिंते पाये जाएगा, उस समय हमारी हालत क्या होगी, I see, यही हुआ है, अनादी काल से अपन को यही, अपन पाप के कारण से नहीं धर्म छोड़ा, पाप के कारण से ब जात कम धर्म छोड़ता है मानभाव, धर्म जब भी छोड़ता है, पुर्न कर्म के उदय से छोड़ता है, बुरे दिनों में धर्म नहीं छोड़ता, अच्छे दिनों में धर्म छोड़ता है, बुरे दिनों में होटल में नहीं जाते हो, बोल दो ना, किस दिन जाते हो, कि मुझे आज तक कोई भ्यक्ति कहा जा रहे हो बोले मैं उटी गूमने जा रहा हूं है वोले क्यों और भॉत बुरी दिन चल रहे हैं कि नहीं कोई हो तो भाई तुम बता हूं मुझे और भॉत बुरे दिन चल रहे हैं ज़िए सोचा की चलो ध्यापार धंदा सब चौपट हो गया कुछ नहीं बचा है सब तर इसलिए मैं जड़ी ऐसा कोई मिल जाए है हो मैं ऐसे भेक्ति को दर्शन करने के तरस रहा हूं अब महाविर जी जा रहा है हूँ कोई रेल में कोई मिल जाया है पूछना क्यों भाई क्या बात है महाविर जी क्यों जा रहा है बोल दो अरे भाईया बहुत बुरे दिन जा को याने तुम धर्म में आये हो तो बुरे दिन में आये हो और होटल में गए हो तो अच्छे दिन में आये मैं कोई जादा परिशान नहीं करूँगा चार पांस दिन से तो करी रहा हूँ जादा परिशान नहीं करूँगा बस इतने ही कहूँगा होटल में जाना बंद नहीं कराऊंगा हूप जाना होटल में बस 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 दुख के दिनों में होटल में सुक के दिनों में मंदों दूबाज को बस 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 उम जाना कुछ करेंगे इनर घरवड़ होटल पंदर और नहीं नहीं कोई होटल में नहीं जाएगा या करता होटल नहीं छोड़ पर गशाए बाद इतना जितना दुक्त दिन आये उतनी अच्छी मेंगी होटल में जाना है काड़ जो खोब तुम में ते और जिस दिन सुक्का दिन आये उस दिन अभी सेक का लोटा लिए मंदर में दिखना जाओ मेरा काम होगा मराजी फिर आप होटल का समर्थन क्यों कर रहे हो मैं जानता हूँ दुख के दुनों में तुम होटल में रहेगा तो भी मेरा ही नाम लेगा दुख के दुनों में गार्डन में रहेगा तो भी भगवान ही क्योंकि दुख में शुमरन दुख में तो सब वहाँ बैठकर के भी तुमाला ही फेरेगा पका है क्योंकि दुख का दिन है खतरनाक तो कौन सा दिन है शुक का दिन गार्डन में नहीं बस शुक के दिन मौज मस्ती में नहीं बस शुक का दिन जब भी आए धर्म में शुक का दिन जब भी आए मंदिल में शुक का दिन जब भी आए गुरू के पास बोले कैसे बता रहे, अरे मुलाद आज बहुत अच्छा दिन था, तो अच्छा दिन मैं गुरू को देना चाहता हूँ, हमने भगवान को दिये तो दुख के दिन दिये, धरूं के दिये तो दुख के दिन दिये, हम गुरू को दिये तो दुख के दिन दिये, और जो देता है वो ही पाता है क्या दिया तुमने तु दुखी पाओगे अब थोड़ा करके देखो सुक्का दिन धर्म के लिए देखे देखो सुक्की लहर लहर आएगे फसर लहर आएगे सुक्के दिन देखो अच्छे दिन अच्छे दिन देखे को देखो तब अच्छे दिन है आज मेरा बहुत अच्छा दिन है इतना सा परिवतन कर लो आज के बाद हमारे नगर का कोई भी व्यक्ति का जन्म दिन सादी की सालग्रे नया वर्ष सादी के बाद घूमने का क्रम यह होटलों में नहीं होगा सब्तीर खेत्रों में होगा इतना सा कीiesen काम नहीं भूमने का आगाममें लेका आप सादी के बाद घूमते हो मैंने सफुझझे परंपरा कहा की आई गूमने की परंपरा है na कहीं नहीं होटलों पैसा नहीं है तो कर जा लेजके जाओग और नहीं तो जिंदिकी भरे केरी, कौन सा गुमाया था? मैं थोड़ा फेंशी देश बहुत अच्छी कर लेता हूं और बहुत गौर सुनता हूं, जब आप लोग लड़के आते हूं, आप अमराज इनने हमें कौन से सुख दिये हैं? पूचे शाधी की बात कहां ले गए थे? अब मैं कोड कर लेता हूं, मेरी इसमन सक्ती बहुत तेज है, मैं तुरंट पकड़ लेता हूं, उस समय कुछ नहीं बोलता हूं, फिर मोके पे बोलता हूं, जैसे आज बोल रहा हूं फिर मैंने सास्त्रों में खुजा कि ये बात इतनी टीस कर रही इसको कि इसके पती ने गुमाने नहीं ले गया है, तो आज भी उलाएना दे रही है, पचास साल की होने के बाद भी, वो तो जिन्दी भर देगी बता हूं, आखर ये उलाएना ऐसे ही तो नहीं होगा, अंद सुनो महानुभाव, पुजवर जिन सेन स्वामी महाप्राव, शादी के बार तुरंत घर में प्रवेश किये बना, उसी मंडब से साथ दिन के लिए सिद्ध चेत्र पर घूमने के लिए आदेश दिया गया है, उसी मंडब में दोनों ब्रह्म चरिय ब्रत लेंगे, शाद द दिन का, शाद दिन, तीन दिन, दो अप्शन, तीन से लेकर, इन तीन दिनों में वो धर्म चेत्र पर, शिद्ध चेत्र पहला लिखा, शिद्ध चेत्र पर, गुरुओं के पास जाकर, धर्म ध्यान पूर्वग वितीत करेंगे, फिर तीन या साथ दिन वितीत करने के याद बाद फिर घर में प्रवेश होगा और मैंने कोई घूमने की परंपरा तो आगम में लिखी है लेकिन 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 कहां लिखी और तुम्हारी कहां होते है और सयम के साथ असयम के लिए नहीं घूमना सयम लेकर घूमते हैं दोनों पराने और बडियां भग्वान की भक्ती करते हैं फिर दोनों मिलकर के आते हैं हम अपने दोनों ने धर्म किया है बस और जादा तुम्हें डिस्टर्म नहीं करूँगा अच्छा दिन क्योंकि वो तुम्हारी जिन्दगी के लिए अच्छा दिन है धर्म ध्यान का दिन है और भुरा दिन कभी आ जाया है उस दिन थोड़ा मन बहिलाने के लिए उटी घुमाना मन बहिलाने के लिए जहां जाना है जाओ ये है कर्म को धर्म बदना अब साधी एक कर्म है साधी एक कर्म है एक आपकी गरश्ती का है कर्म है और सम्मिक दिष्टी कहता है भगवन कर्म है मैं एक कर्म कर रहा हूँ दवाए एक कर्म है लेकिन मैं आपका भग दूँगो भगवन इसी कर्म को सुरुवात मैं धर्म से करूँगा कर्म की सुरुवाद धर्म से करूँगा पर समसाद दिन तीन दिन तेन दिन धर्म से होंगे और मैं कर्म से कहूँगा कि हमारा गिरस्ती जो कर्म था उसकी सुरुवाद धर्म से हुई थी अब दौम मिलकर पहले हम धर्म करेंगे बाद में कर्म करेंगे पहला धर्म और धर्म से मंगलाचन शुरू हो माहनुभाव जाओ तुम कितने भी कीचड में चले जाना तुम्हें जंग नहीं लगेगी क्योंकि कर्म को जिसने धर्म से शुरू किया है वो सौना बन करके जिएगा कीचड में भी कादे में हेम अमल है जल से भिन कमल है समय आपका हो गया कर्म को में सूत तीन दिन का क्या था दो मोटिवेशन दिये कभी भी इनकम तुम अपनी तरफ से करना कमाई अपनी तरफ से करना सब कुछ तुमारा होगा खर्च तुमारी मर्जी से मत करना खर्ज किसकी मर्जी से करना पूज़ पुरु से याद है ना पूज़ पुरु माबाप गुरु भग्मान और जिन्वानी बोजन बनाना बोजन खूब कमाना लेकिन खाते समय अपनी मर्जी से नहीं खाना किस से खाना पूजपुरस से कहने पेखाना तो अपनी जिंदगी का व्यए पूजपुरसों से पूच के करना एक दूसरा motivation दिया कर्म को क्योंकि हमारा पूर्व कर्म का धर्म कर्म ने कब जगे कर लिया है पूर्व को के धर्म ने कर्म का रूप ले लिया है और अपन को अब कर्म को धर्म का रूप देना है महावीर भग्वान के ओले परम पूज मुनी पुंगवेक स्वार्श्री सुधा सागर जी महराजी की स्वार्गी श्री बाबूलाल जी जैन फाउंडर ट्रेस्टी पूर्व चेर्मेन शी मती पुषपावती दिगंबर जैन ट्रस्ट एवं संस्थापक शी 2008 महावीर स्वामी दिगंबर जैन मंदिर नान पुरा सूरत की पुन्यसमती में उनके परिवार द्वारा व्यारा टाइल सूरत टाइल सूरत एवं हेल्थ रारिया कॉम